नमस्कार, quick india चैनल में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपके फ़ोन में आपका गूगल मैप ओपन नहीं हो रहा है, काम नहीं कर रहा है, नहीं चल रहा है और इस प्रॉब्लम को आप ठीक करना चाहते हैं तो इस वीडियो को देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करना है। तो चलिए सेटिंग्स को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद आपको ऊपर की ओर स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको नीचे में एक ऐप्स, ऐप मैनेजमेंट या आपको ऐप लिस्ट के नेम से कोई भी एक ऑप्शन दिख जाएगा, तो आपको उस पर क्लिक करना है। तो हमारे फ़ोन में ऐप्स दिया गया है, तो चलिए ऐप्स पे क्लिक करते हैं। अब आपको ऊपर में एक मैनेज ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, अब आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके फ़ोन में जो भी ऐप्स इंस्टॉल्ड होगा यहाँ पे दिखने लगेगा। अब इसमें आपको क्या करना है कि आपको मैप्स को ढूंढ लेना है। ढूंढने के बाद अब आपको मैप्स पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे आ जाएंगे। अगर आप यहाँ पे नहीं आ पा रहे हैं, आपको फ़ोन में इस तरह से ऑप्शन नहीं आ रहा है, तो यहाँ से कट करना है। उसके बाद आपको क्या करना है कि अपने फ़ोन में गूगल मैप पे थोड़ा देर उंगली दबा के रखना है, उसके बाद लॉन्ग प्रेस करना है और ऊपर में आपको एक आई का ऐप इन्फो का ऑप्शन मिल जाएगा। अब आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप डायरेक्ट यहाँ पे आ जाएंगे। अब आपको क्या करना है कि आपको स्टोरेज पे क्लिक करना है और क्लियर डाटा का ऑप्शन मिलेगा, आपको यहाँ पे क्लिक करना है और क्लियर ऑल डाटा को सिलेक्ट करना है और यहाँ से ओके कर देना है। इतना करने के बाद इसको रिसेंट से हटा देना है। हटाने के बाद अब अपने फ़ोन के डिस्प्ले को ऊपर से नीचे की ओर डाउन करना है और अपने फ़ोन में एक बार एरोप्लेन यानी कि फ़्लाइट मोड को ऑन कर देना है। ऑन करने के थोड़ा देर बाद अब इसको ऑफ़ कर देना है। ऑफ़ करने के बाद अब आपको क्या करना है कि इसको रिसेंट से हटा देना है। हटाने के बाद अब आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन करना है। तो चलिए प्ले स्टोर को ओपन करते हैं। अब आपको क्या करना है कि आपको सर्च बॉक्स पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको फिर से सर्च बॉक्स पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको क्या करना है कि आपको मैप्स टाइप करना है। टाइप करने के बाद यहाँ से इसको सर्च करना है। सर्च करने के बाद अब आपके फ़ोन में गूगल मैप्स दिख जाएगा। अब आपको गूगल मैप्स पे क्लिक करना है। अगर आपके फ़ोन में गूगल मैप्स का अपडेट आया हुआ है तो यहाँ से इसको आप अपडेट कर सकते हैं। अगर आपके फ़ोन में गूगल मैप का अपडेट नहीं आया हुआ है तो आपको इसको रिसेंट से हटा देना है। हटाने के बाद अब आपको क्या करना है कि अपने फ़ोन में गूगल मैप्स को ओपन करना है। तो चलिए गूगल मैप्स को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे फ़ोन में गूगल मैप्स ओपन हो गया है और काम कर रहा है। तो इस तरह से अगर आपके फ़ोन में गूगल मैप्स काम नहीं कर रहा था, ओपन नहीं हो रहा था, तो उस प्रॉब्लम को आप ठीक कर सकते हैं। धन्यवाद।